हाट अटाइक में पेन होती है बैठे बैठे पेन होती है अच्छा एंजाइना में कब होता है चलने से पेन होता है रुकने से पेन ठीक हो जाती है जब 70-80-70 एक आदमी बोलता है मुझे दोड़ने में दिक्कत है तो कितनी ब्लोके बोलू लू? More than 70. एक बोलता है मुझे चले में दिक्कत है. तो कितनी ब्लॉकेज बोलू? More than 80. एक बोलता है मुझे नाने दोने में दरद है. तो more than 90. और एक बोलता है मुझे बैठे बैठे दरद है. तो 100%. याद रखेएगा Heart Attack मतलब है Blockage is equal to 100%. अच्छा Heart Attack धीरे धीरे होता है, suddenly हो जाता है, suddenly हो जाता है, suddenly, अभी का भी हो गया heart attack, 5 मिनट पहले मिला, 5 मिनट बाद कतम हो गया, heart attack हो गयी, कैसे हो जाता है, आपको याद है, अब देखिए एक बार, अच्छे एक आदमी heart का patient है, उसकी कितनी blockage, 80 blockage है, उसको heart attack करना 100 blockage ले जाना है, क heart का patient भी दोड़ सकता है, अच्छे उसको कितने सा लगेगा भी heart attack करने, 60 है, 100 जाना है, 40 परसेंट बागी है, 20 ये बागी है, पता चला, 20 मिनट बाद heart attack हो गई, कैसे हो जाएगा heart attack, आपको याद एक परदा, आपने बताया था, आपने ब्लॉकेज को पर एक membrane होता है, वो membrane बस्ट कर जाता है, this is what a heart attack is, देखे, आपको समझ आता है कि नहीं, ये 20 परसेंट ब्लॉकेज है, दिख रहे है, membrane ब्लॉकेज के उपर, ये 40 परसेंट ब्लॉकेज है, membrane यहाँ पर है अभी, ये 60 परसेंट, 70 परसेंट ब्लॉकेज है, membrane अभी भी है, और membrane स्ट्रेच कर रहा इस खून में क्या होगा, chemical मिलेगा, और chemical मिलते ही ब्लॉकेज हो जाएगे 100%, this is called a heart attack, 100% ब्लॉकेज, किते देर में बना, पांच मिनिट में, 0 से 80 आने लगा था, 40 साल, और 80 से 100 आने में, 5 मिनिट, 2 मिनिट, अब एक बार बदाईए, heart attack को रोकना कैसे है, आपका दिमाग क् समझाता हूं, एक example सोच लीजे, एक नोट का गड़ी है, नोट का गड़ी समझते हैं, नोट के गड़ी में रवर्बेंड लगा है, मैं हर दिन उसमें नोट गुसाए जा रहा हूं, और जब रवर्बेंड टाइट हो गई, तो आपको मैंने पूछा, क्या करूं कि गुसाना मत देखना फटेगा नहीं, कि ये काम बात चिक लग रहा है कि नहीं लग रहा है आपको, गुसाना बंद करो, और मैं एक स्टेप और आगे जाता हूं कि कुछ नोट निकाल लो, कि रवर्बेंड डीला हो जाए, अब फटने का क्या चांस है, एक दम नहीं है, यह ही बात मैं हाट के पेशिंट को समझाता हूं, मैं बोलता देखो, अभी जहां तक चले गए, चले गए, अब आप ब्लॉकेज को बढ़ाओ गे, तो एक ना एक दिन हाट अटेक होगा, कब होगा हम नहीं जानते हैं, पर कभी ना कभी हो सकता है, आज 80 है, मालूम नहीं नब आपको क्या लगता है, लॉजिकल बात हो रही है कि नहीं, वो जो कारण है ब्लॉकेज को उसको उटाओ, और बॉडी में सप्लाई फैट का बंद करो, अब हाट अटेक का चांस से इस अल्मोस्ट, निल, अल्मोस्ट, निल, और यही बात में हाट के पेशिंट को समझाता आपको क्या लगता है, सही हुआ कि नहीं हुआ, कॉमन सेंस के बात यही बोलता है कि नहीं, ब्लॉकेज को उटाओ और खतम करो पाथ, तो यह है हाट अटेक रोकने का उपाई, मैंने देखा है, बहुत सारे पेशेंट यह करते नहीं, वो खाना पीना गलत खाते रहते हैं, कि दवाईा हो यहां खाते हैं, कार्डियोलोगिस को फूछ भी लेते हैं, कि डॉक्टर साब, मैं आप से दवाई ले रहा हूं, तो आपके अंडर में हो गया ना, डॉक्टर बोलता है, मेरे अंडर में हो, बोलता है, डॉक्तर साब, कभी हार्ट इटाइक हो जाए, तो में आपको बताउं काहां पोचना है। और मैं भी महीं बहुचवा, फिर आपको बचाने की पूरी कोशिश करूँ अपरarto कि पहले का कुछ बाच अपको कहा लगता है। अरे, हाट अटेली का ही रोख लो ना ? ऐसा हो तो नियुज। want that. अच्छा, एक बहुत आईए, यह जो patient है, जिसका blockage बढ़ रहा है, यह सब जानता भी नहीं है क्यों blockage बढ़ रहा है, काडियोलोजिस्ट के पास जाए तो उसको बता दिना चाहिए कि नहीं किस लिए blockage हो रहा है, अच्छा, अगर heart के hospital में आप चले जाएं, तो वो लोग भी यही सब बात करेंगे ना आप से, क्या लगता है, हाँ या ना, वो लोग क्या बात करेंगे, उनके पास दो प्लाइन है, एक है bypass surgery और एक है NGO plastic, अच्छा, इतनी common सी बात है, blockage का कारण को रोको, वो इसको नहीं बता के bypass surgery, यहीं बोल रहे हैं, अपको क्या लगता है? आगे पहले common बात बताओ, फिर तो bypass surgery, अच्छा, बात करते हैं, वो लोग चाहते नहीं है, यह सब ज़्यादा, वो बोलते में हमारी bypass की काम अच्छे, अच्छा, वो लोग कैसे ले जाते होंगे आपको उस तरफ, मैं आपको समझाना चाहता हूँ, कैसे यह system बन गया कि वो bypass surgery के तरफ चले जाते आदमी, मैं आपको समझाता हूँ, एक आदमी है, ordinary आदमी है, खाने में खुब चर्वी खाता है, उसको क्या मालूम इससे blockage होता है, cigarette उग्रेट टी रहा है एक दिन चलते चलते वो देख रहा है जब मैं speed लेता हूँ, मेरे को यहाँ पर दरद हो जाती है, फिर मैं रुख जाता हूँ दरद ठीक हो जाती है, कितनी blockage है 80, चलने में speed लेते ही दरद हो रहा है जब वो दादर चड़ता है, सीड़ियां चड़ता है उसको दरद होता है, तो कितनी blockage हो गई 80, अच्छा वो बताएगा क्या किसी को सोचता है, कि अभी तो मैंने feel किया है अगर घर में जाकर बता दूँगा, घर वाले परिसान हो जाएगे एक तो ऐसे ही वो परिसान है, इतने सारे कंप्लिकेशन से घर पे, और मैं ये भी बता दूँँ तो जंजट हो जाएगा, बताता नहीं है कितने दिन तक नहीं बताता है दो, चार, छे मिने तक वो खींसता रहता है क्या करता है, जब भी स्पीड लेने का काम होता है बोलता है, मैं धीरे धीरे जाऊंगा, आप छोड़ दो, जा जाने दो जब दादर चड़ना होता है, तो जिरे से चड़ता है समान उठाना होता है, नहीं उठाता है पहुँच गए, अच्छा, लोकल काडियोलोजिस्ट को जाके बता दिया कि डॉक्र साब, जब मैं स्पीड लेता हूं, तो यहां पे छाती में दरद हो जाता है पिर रुकता हूं ठीक हो जाता है, अच्छा, उनको कुछ आइडिया लग जाएगा वो ECG करके देखते हैं, उसमें कुछ नहीं आता है पेशिएंट बोलता है, सर ECG में नहीं आएगा, आप चलाके ECG लीजे तब आजाएगा उसको मालूँ है, चलने से दरद होता है तो डॉक्टर स्ट्रेस स्ट्रेस कराता है, उसमें खराबी आ गई, अब इसका मतलब क्या हो गया? हाट की बिमारी है या नहीं है? अल्मूस्ट पक्का हो गया अब काडियोलोजिस्ट क्या बोलते हैं, बोलते हैं, आपको हाट की बिमारी हो गई है पेशेंट घबरा जाता, ब juvenत भाटलो की कया करूं, बनाता её सब इस्के अँच काम करो मैं एक हास्पिटल का नाम लिखके देता और उसमें चले जाओ और एक काडियोलोगियर्जिट का नाम लिखके देता हूं, उसके पास चले पेशिंट बोलता है तर और कोई बात को बहुत अब एक काम कर दिना मेरा उनको बता दिना मैंने ही आपको आप पे बेजा है अच्छ इसका भी कुछ पाइब है ना अच्छ आप आप कहां चले गए नेक्स दे पेशेंट पहुंच गया हाट के हांस्पिटल में कार्डियोलोजिस्ट को बता दिया कि मैं स्पीड लेता हूं मेरे को चाहती में दरद होता है कार्डियोलोजिस्ट को कुछ समझ आ गया क्य उनको बहुत अच्छे से समझ आ गया एक नया पेशेंट आ चुका है अच्छ वो बोलते नहीं ऐसा वो क्या बोलते हैं वो बोलते मेरे को डौट है ये ब्लोकेज है या नहीं अच्या पेशेंट खुस हो जाता है, पेशेंट बोलता है, पेशेंट बोलता है, मेरे को डाउट है, पेशेंट बोलता है, मेरे को हाट की बिमारी होई नहीं सकता, अरे मैं कभी कोई गलत काम किया ही नहीं, सिगरेट तो बहुत लोग पीते, मैं भी पीता हूँ, और चर्वी उर्वी तो बहुत लोग खाते हैं, मैं तो थोड़ी बहुत ही खाता हूँ तो पेशेंट क्या सोचता है कि कुछ निकलेगा तो नहीं, डॉक्टर ठीक ही बोल रहा है, कुछ मिले गई नहीं पेशेंट बोलता है, सर कोई उपाई है, पता चल जाए, ब्लॉकेज कितना है काडियोलोगी बोलता है, बोलते हैं, एंजियोग्राफी कर लेते हैं, आपको देख लेते हैं, है या, अचा पेशेंट मान जाएगा, नहीं मान जाएगा पेशेंट बोलता है, सर कोई भी टेस्टों में तयार हूँ, आप बोलो क्या क्या कराना है बोलते हैं आपको एडमीट करके आपके अंदर एक तार गुसाएंगे और उसमें जान भी जाने की चांस है अचा पेशेंट फिर भी नहीं चाहता है तो बिना तार गुसाएंगे कुछ कर लीजे ना पता करना है ना ब्लॉकेज कर लीजे आप काडियोजी बोलते हैं एंजियोग्राफी बिना कुछ नहीं पता चलेगा अचा एंजियोग्राफी हो जाएगा नहीं हो जाएगा मैंने गलत काम किया है, बोड़े दिनों से मेरे को कोई नहीं बोला था, फैट नहीं खाना मैं खाया हूं, सिगरेट नहीं पीना मैंने पिया हूं, तो कुछ ब्लॉकेज मिलेगा, और प्लैन क्या बनाता है, कि घर जाके कल से सारा खाना पीना बदल दूगा, वाकिंग चालू कर दूगा, एक्दम प्लैन करके एंजियोग्राफी में जाता है, कि कल खाली रिपोर्ट लेके घर जाना है, अचा रिपोर्ट में कुछ एंजियोग्राफी होने के लाद रिपोर्ट में कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा, रिपोर्ट में, एंजियोग्राफी में कितनी ब् थोड़ा सा लेट आते हैं तो कुछ भी वह सकता था पेशन बोलता है इसका मतलब कुछ स्रीयस बात है पुल आप बचे कैसे में को समझ नहीं आ रहा है यह वेरी लगी अभी तक बच गए आप अब आपका बचने का चांस बहुत कम है पेशन बोलता है पर हुआ क्या है उसके अच्छा पेशन बोलता है सर एक काम किजिए आप रिपोर्ट मुझे दे दिजिए मैं घर चाहूंगा बोलता है घर आप पहुंचेंगे कैसे उसके पहले हाट अटाइक हो जाएगे अच्छा आपको क्या लगता है डॉक्टर को मालूम है क्या हाट अटाइक कल होगा आज होगा उसको तो यह भी नहीं मालूं 70 है 80 है या 90 है क्यों ऐसा बोला जा रहा है तू क्रियेटा फियर और फियर से क्या होगा फिर operation के लिए इमीडियेटली बहुत सारे लोगों को इता बोलने का जरूरती नहीं हो तो इमीडियेट तैयारी हो जाता है हाट का सुनते है उसके मन में ऐसे डर रहता उसको जाए डराने का पर कभी कभी patient बोलता है सारे एक बार बताईए ब्लॉकेस तो कल भी था ब्लॉकेस तो आज भी कल तक तो मैं सारा ही काम कर रहा था यह पें तो मेरे को बड़े दिनों से मैं अब तो पता चलाओं तो आप एक काम करिए मेरे को आप डिस्चार्ज कर जिए मैं घर जा के फिर सोचूँगा बोला नहीं आप एक काम कीजेगा आप करवड भी लेंगे ना तो हमको पूछ ली है कि पेशेंट इस वेरी क्रिटिकल एनी मोमेंट डाई आप बोलो मैं बचाने की कोशिस करूं जाने दू अचा आंसर क्या होगा वाइट क्या बोलेगी कि जिन्दगी बर इन्होंने मेरे लिए कि आज मेरे को चांस मिला आस तो मैं ऑपरेशन वाइट बोलती है कोई चीज है कोलेस्टोल के बज़े से ब्लॉकेज होता है इनका कोलेस्टोल हाई है तो क्या करूं कि कोलेस्टोल कम हो जाए खाने पिने में क्या क्या चेंज लाना चाहिए अचा काडियोलोजिस मान जाएंगे इसे बातस में वो बोलेंगे you are wasting my time he is dying and you are talking all this rubbish अचा तब तक और और ज कराया मैं निकल लाया मैं पुला आप निकले कैसे बोला मैंने बोला मैं तो नहीं कराऊंगा मोझे घर जाना है वो बोले नहीं आप घर भी नहीं पांचेंगा मैं लिख के देता हूं मैं पहुंच जाऊंगा फिर मैंने लिख के भी दे दिया फिर भी हो जाने नहीं दिया मैंने लास्ट बोला, मैंने बोला देखो, मैं खरने तयार हूं, पर प्रॉबलम है, मेरे पर पैसे नहीं है, आप फ्री का कोई ट्रीट्मेंट हो, तो करवा डालो. तब इनोंने बोला, कोई प्रॉबलम नहीं, आप घर चले जाओ. फिर मैं जब घर जाने लगा तब फिर से बुला यानोने बोला अब एक बाद बताओ ये इतने पैसे आप कितने दिन में एकथा कर सकते हो तब मैंने बोला देखी मुझे प्रॉपर्टी बेज के आना होगा तो दो महिना लगेगा, फिर मुझे दो महिना उन्हों टाइम दे दिया, आप कोई प्राब्लम नहीं है दो महिने बाद ही ऑपर यह उपरेशन होगा, आपको समझा रहा है ऑपरेशन कम रोक सकता है, इस इस नहीं बोलूगा, सारे जगे एक जैक्ली ही हो रहा है, पर इसका फ आपको चोटा मोटा रूप यह हॉंस्पिटल का सिस्टेम है बड़ एक बात मैं जानता हूं छोइस देना चाहिए पेशिट को देखो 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 क्या चाते हो आप अगर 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 अपने आपको बदलोगे तो अपरेशन रोख सकती है आप नहीं बदलना चाते तो मैं आपरेशन कर दूँ उसके बाद जा के बदलने का कोसिस करो बट था हूं स्पिटल डोंट इप चांस उनको मालूम है यह एक मोका है आपरेशन कर लेते हैं बट उसके बाद भी उनको यही करना पड़ेगा लाइश्टाइल चेंज तो पेशिट को फिर भी करना पड मैं जानता हूं हाँ हाट के पेशिंस को मैं तीन चीज देखते दिखाऊं एक तो दवाईया है बाइपास और एक अंजयोप्लास्टी यह दवाईया मैं आपको एक बाद सम्झाना चाहता हूं दवाईया क्या काम करती है और अनदर टैन मिने साइल टेख देखे यह टूब कि अधिए देखे क्या करता सअर्विट्रेट इस डिष्ट इस देखे अशना फार ट्री चूड़ी हो गई ब्लॉकेज महीं कि यह रहए गई चूब चूड़ी हो गई चूब थोड़ा फैल गया फैल थे क्या हो गया ब्लड सप्लाई बढ़ गई बढ़ गई पेशिंट ब यह सब दवाई हम लोग दे देते हैं, sorbitrate, ismo, isodil, monotrate, nitrofix, angisade, imdur, angicor, vasotrate, monotrate, monosorbitrate, nitropanteen, vasoprene, monosprene, इस तरह की दवाईयां हम हाट के पेशेंस को दे देते हैं, एनिवे, दवाईयां बहुत सरे तरह के मिलती हैं, एक होता है हाट की ऑक्सिजन की जरुवत को कम कर इसको बोलते हैं, बीटा ब्लॉकर, कैल्सियम चैनल ब्लॉकर, फिर A.S. इनिवीटर, ऐसे करके बहुत सारी गोलियां हम लोग हाट के पेशेंस को दे सकते हैं, I am not going to go into that detail, कुछ ब्लड पतला करने का दवाई भी देते हैं, आपने देखा हैं, इको स्प्रीन, कोल स्प्री अजिए, अनिवीटर, इस तरह की गोलियां हम लोग देते हैं, बलड को पतला करने के लिए, पर ये गोलियां देने से भी पेशेंट ठीक, नहीं होता है, तो इसके लिए मैं चाहता हूं वो लाइफस्टैल चेंज करें, अपनी ब्लॉकेज को कम करें, कि इनको देने की जर एसीडिटी की गोली दूँगा और नींद नाए तो नींद की गोली दूँगा अच्छा पता है यह बीमारी ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है I am not keen मैं जानता हूं दबाई आज जरुवत है पर कल दबाई की जरुवत ना हो उसका बंदोबस करना बहुत जरूरी है इसके बाद चलते हैं यह एंजियोग्राफी क्या चीज़ है हॉस्पिटल में जाते हैं एंजियोग्राफी करते हैं और यह एंजियोग्राफी मुझे पसंद क्यों नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूं इसके बाद चाहता है यह एंजियोग्राफी एक तार आपके पूरे बाड़ी को स्क्रैच करके हाट तक लेके जाना है यह तार यहां से जो घुसेगी बाड़ी तिलिट रिचेगी तिस अब्लाइंड प्रसीज़ अब गुसाद और यह अंदर जाती जाएगी और अगर तो आप प्रसाましょう आपके कि मैंने ऐसे ऐसे से पेशंट देखे के और अंजियोग्राफी पड़ी ऐसलोगी एंजियोग्राफी में पयर को काड़ना पड़ा क्नेमेज करती तो इंजियोग्राफी में नहीं चाहता होँ ह rang एक, इन्यक्राफी एक उसके ऑद प्रेशर काडिय करते हैं कि एंजिवाइप्लास्यप्राटी एक बेंगाइपस्टाजडी एक बाईपस्टाजरी मैं जो प्लास्टी दो मुनीट आपको समझाना चाहता हूँ वाट इस अंचियो प्लास्टी एक ऍस्टेंट लगा ड़ा थे हाट में वाट इस इस लिट मी एक स्ट्रेंड कोटाब लेडर राया, रेडियो एक्टिव स्टेंट आई, लेजर अंजियो प्लास्टी है, आज कल चल रहा है, ड्रग कोटेट स्टेंट, पर यह सारे के सारे फेल हुए है, क्यों फेल हुए एक बर समझाना चाहता हूं, देखें यह बिलूनिंग क्या चीज है, यह याद है आपको एंजियो ग्राफिक के पर तार अंदर घुसाई थी, वो कहां तक गई थी, हाट तक, यहां तक तार आई थी, इस तार के ओपर यह बिलून रोता है, इस तार को थोड़ा सा धटका मारते है, कभी-कभी करडियो लोजी तार को अंदर रखके बाहर आ जाते है, आके बोलते हैं, देखो तार अंदर है, बोलो तब ही खोल दूँ, आप बोलते हैं, चलो खोल दो, कितने लगेंगे, दो लाख लगेंगे, दो लाख दे दिया, अब यह तार को यह लोग धका देते हैं थोड़ा और, तो तार की जो बेलूने यह बीचो बीचा जाती तो बहार से सिरींज से पानी डालेंगे तो बेलून क्या होगा, फुल जाएगी, फुलते ही ब्लॉकेज खाएगी, साइड में दब जाएगा, उपर कंप्रेस्ट हो जाएगी, नीचे कंप्रेस्ट हो जाएगी, अच्छे यह बेलून को जब पानी निकाल लेंगे तो क्या होगा है वेलून को वहा पर दो छाद से जादा के बाहरा निख सकते हो जाएगे हैं रो जाएगी उन्डे हो जाएगी दो बलॉक्च बेलून अधर नहीं अलास्टिक है और जैसे बेलून निकाल लिया ब्लॉकेज बापस आने लग गई थोड़े साल बाद यही काडियोलोजिस्ट मान गए बेलूनिंग काम की नहीं है पहले क्लेम किया था बेलूनिंग एक बार करा ओगे जिंदगी बर चले गई फिर मान गए काम की न प्राइड में आ गई है जब बेलून निकाल लेंगे तो ब्लॉकेज बापस आएगी त्म यहां पर एक स्प्रिंग लगा दे तों यह स्प्रिंग क्या क्रेंगा बलॉकेज को आने से रोग देगा यह विद जो समझ गें का मतल स्वर्क मतलब क्या है अगर स्प्रिंग डाल stent में 6 में एक साल में सारे ब्लॉक आजाती वापस और यह जब वापस आने लगी तब इन्होंने थोड़े दिन तक तो बोला नहीं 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 आती है नहीं आती है थोड़े दिन बाद इन्होंने बोला कि नहीं यह stent सो खराब होगी क्योंकि यह ordinary stent है इसमें एक medicated stent देना होगा वो दवाई में डाल के spring को निकाल लेंगे अब बहुत बढ़िया हो जाएगा तो drug की coating चल जाएगा आपने देखा है चांदी के गहने में सोने की coating चड़ाते हैं तो वो spring के उपर coating चड़ा देते हैं और वो कोटिंग चड़ा के लगा दिया पर इसके बाद भी यह foreign body ही रही इसमें वही कवही result आया है अभी latest है कि 66% people within one year will come back with a re-blockage इसके बाद है bypass surgery एक बहुत बड़ी surgery होती है देखे bypass surgery मैं इसलिए नहीं चाहता हूँ इस बहुत बड़ा surgery है एक पूरे चेस्ट को काटो और इसको काट के इसको चाकू से नहीं कटेगा इसमें आड़ी से कटेगी आड़ी समझते हैं आपने मार्बल फिटिंग के बख़ एक देखा है गोल चक्का लेके घूंते है एसा एक लगा के पुरए खुलेगी इसको अंदर से जैक तरके एसे खोलेगा अंदर में हाट को रोक के उसमें अपरेशन होगी और हार्ट को रोकेंगे तो एक मशीन से पूरे बॉड़ी को ब्लड जाएगा इसको बोलते है हाट लंग मशीन उसमें कुछ ब्लड डालके उससे चलाना होगा and during this time the operation has to take place but this operation is very complicated लग अच्छा हो तब ठीक है नहीं तो कुछ ना कुछ complications रहती है बहुत सारे लोगों की जान भी जाती है पर operation के बाद क्या होगा यह देखिए operation के बाद क्या होगा यह ट्यूब जो ब्लॉकेज है वो हैं ही रहे गई उसके जएके नहीं ट्यूब लग गई तो यह ब्लॉकेज के जएके नहीं ट्यूब लग गई तो क्या हो गया बाइपास हो गया पर यह नहीं ट्यूब में फिर कभी ब्लॉकेज आएगा कि नहीं आपको क्या लगता है यह नहीं ट्यूब में फिर से ब्लॉकेज आती है अच्छा आप तो 40 साल बाद ही आएगी ना और एंजियो प्लास्टी के बाद अगर दो साल में बापस री ब्लॉकेज होती है तो कितने साल हो गई? चालीस परसेंट पर और बाइपास के बाद अगर पांच साल में री ब्लॉकेज आती है तो बीस परसेंट पर जो ट्यूब ओरी जेनली दो परसेंट की ब्लॉकेज कर रही थी वो अब ऑपरेशन के बाद उसकी स्पीड क्यों बढ़ गया? क्योंकि अब ओरीजिनल नहीं रहा हमारी बाड़ी को जब तक ओरीजिनल रखो तब तक अच्छी बात है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी दो दो वाइपास कराई है एंजो प्लास्टी पांच स्टेंट लगाई है पर मैं जानता हूँ उसके बाद भी तो फिर से कराना पड़ा एक बार कर लिया दुसरे बार करा है कब तक करा सकता आदमी? और मैं जानता हूँ बाड़ी में एक बार कम्प्लीकेशन कराना उनके लिए तो चलो बहुत बढ़ा टीम लगेगा यह एक्तर आदमी के लिए इतना बड़ी टीम नहीं भी लग सकती है और इतना बड़ा ओपरेशन नहीं भी कर सकते हैं ठीक से पर मैं जानता हूँ, अगर ओपरेशन भी नहीं हमारी काम बन जाए अगर हम लाइश्टाइल को ही चेंज करके कर सकते हैं, तो हम उपरेशन क्यों करवाएं and this is what is the contention and never delays, मैं हाट के पेशन को एक ही चीज समझाता हूँ कि ब्लॉके जगर रिवर्स करना है, तो इसके लिए थोड़ा आपको accuracy करना होगा, what is this accuracy you understand this is the accuracy, इस picture को आपने देखा है, इसमें accuracy लिखा है, कितना accuracy है इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ, ये एक drum है, ये drum में में पानी भरना चाहता हूँ और इसमें 15 छेद है, आप बताएं कितनी छेद बंद करने से drum बरेगी सारे को करना होगा, अचा मैं हाट के पेशिंट सो क्या देखता हूँ, उनको कुछ मालूम भी नहीं है इसके बारे में, वो क्या बोलते है, मेरा कोलेस्टरोल कंट्रोल है, ट्राइगलिसएड जादा है, शुगर कंट्रोल है, बीपी जादा है, मैं बुला ऐसे नहीं चलेगा, सारे होल बंद चाहिए मुझे, मैं थोड़ा थोड़ा करूं तो कैसे चलेगा, मैं बुला थोड़ा थोड़ा से निकाब नहीं चलेगा, मैं मैं बीपी कम किया हूं, पूरा कम नहीं कर रहा हूं, 120 नहीं लड़ा हूं, 140 ही रखा हूं, मैं बुला नहीं चलेगा, मुझे सारे फैक्टर्स एक साथ कंट्रोल चलिये, हाँ, इसके लिए शुगर, बीपी, कोलेस्टरोल, ट्राइगलिसाइड आपसे कम नहीं हो रहा हूं, म दुगा है, आपको पूराइब पांन होगा, खाने में तेल आपको बंगड़न होगा, एकसरसाइब आपको करना पड़ेगा, और वेट कम करना होगा, ओड़ में अपयन बाहिए, अच्छा यह सब संबब है क्या लोगों के लिए? यह इस क्या प्रप्राबल्म है यह तो सिंपल सी बात है इसको क्यों नहीं कर सकते क्यों नहीं सिंठ बं कर सकते क्यों नहीं मीड बं कर सकते क्यों नहीं टेल भी छोड़ कि आप अप अलग तरीके से खाना बना सकते हैं तो all these if you do there is no problem नेवर दिलेस, मैं जानता हूँ, एक और छोटा साथ चीज आपको बताना चाहता हूँ, अभी एक और नहीं जो टेकनोलोजी आ गई है, आदमी को मैं सोचता था, बिना काटे कुछ हो सके, यह हमारी कुकिंग की क्लास है, इस इस अ कुकिंग क्लास, मैं हाट के पेशिंस को ट आड़ी चलानी चाहिए, स्कूटर चलाना चाहिए, आफिस जाओ तो क्या प्रिकॉशन लो, दादर चड़ो तो क्या प्रिकॉशन लो, आगे कौन सी योगा करो, कब तक करो, कौन सी मेडिसीन लो, कब तक लो, and for this, हाँ, मैं एक मैगजीन भी निकालता हूँ, इसका नाम है साओल टाइम्स, ये मैगजीन में हर महीने निकालता हूँ, दिल्ली से निकलती है, हिंदी और इंग्लीश में, अच्छा आपको एक फॉर्म दिया गया है, क्या ऐसा देखे तो, have you got a form like this? ये फॉर्म में अगर आप अपने नाम एड्रेस भिभर के देंगे, तो आपको ये मैगजीन आगे आपको मिलता रहेगा हर महीने, हिंदी में, इंग्लीश में, दोनों में मैगजीन है, और इसके साथ एक छोटा सा और कुश्चिन यह रखा है, कि यहां पर अगर हम लोग ऐसा कोई कैम्प करवाएं, तो how many people will be interested to join such a camp, एक दिन का या दो दिन का ऐसा कैम्प अगर हम करवाएं, तो कोई interested हो, तो please fill it up, मेरे को लोग बोलते हैं, डॉक्र साब इतनी सारी बाते हैं, अगर कैसे याद रखूंगा, मैंने बहुत मोटी मोटी किताब लिखे, आदमी बोलता है, चोटा सा कुछ दीजे ना copy, तो मैंने एक ऐसी किताब बनाई है, जिसका न परना चाहता हूं, और कोई को पढ़ाना चाहता हूं, हाट के पेशिंट को जरूर पढ़ाई है, 30 रुपीज की गिफ्ट होती है, you can give it to anybody and they will learn things from the book, तो ये बहुत जरूरी है, मैं जानता हूं, मैं ये मैगजीन पिछले 10 साल से रन करता हूं and it is gone all over the world, मैं एक नही टेक्न मैं क्या करते हैं, नहीं ट्यूब लगा देते हैं, इसमें क्या करते हैं, जो हाट की ये ब्रांच है और ये ब्रांच है इनको जोड देते हैं आपस में, and there are so many small tubes, जो इसको जोड जाए तो blood यहां से यहां से आने लगे, ये जो छोटे-छोटे ट्यूब है, ये मैंने बोल हो जाए तो दूसरा कोई होना चाहिए, तो ये को लेटरल भगवान ने हमें देखे रखा है, ओरिजिनल तो धा ही था, एक को लेटरल भी देखे रखा है, अभी ये फेल हो जाए तो ये चालू करना, अच्छा ये अगर चालू हो जाए बीना ऑपरेशन के, तो इससे अच ये टूसरा काई ढए तो भी देखे हो सरह कुप साथ। खर्सकाप कोई तो चालू कर सकते हैं ये मशीन क्या करति है, या पर चालू कर सकते हैं श और सारे को एक साथ स्क्वीज कर दो तो क्या होगा, इसकी ब्लड कहा जाएगी, बॉडी में ही रहेगी, पर कहा जाएगी, यह हार्ट के तरफ जाके हार्ट के ट्यूबस को धक्का देके, प्रेशर देके इसको खोलेगी, यह प्रेशर एक एक गंटे तक एक एक में, इसको हा PCG feed होती है computer को and this machine we have seen now without bypass surgery आदमी बोलता है मुझे immediate result चाहिए तो without bypass this can work very well तो इसको हम लोग बोलते है natural bypass, natural bypass समझ नहीं, भगवान ने already natural bypass हमें दे के रखी है, sportsman चालू करके रखा है, तो आप heart के patient हो आप चालू करो आपके पो लेटरल आ गई तो original नहीं भी होगा तो भी काम चल जाएगी, और एक, मैं जैसे ही, हाँ, एक और treatment आई है जिसको हम लोग गुनते है, bio chemical cleaning ये अभी बहुत अच्छी result आ सकती है, कुछ chemical अंदर डाल के blood में उसको अंदर से गला लिया जाए जैसे kitchen में आपने सुना नाली जाम हो जाए तो क्या करते हम लोग, कुछ chemical डालते हो अंदर से, तो ये chemical की भी treatment आचकल चल रही है, बट अभी भी इसका results हर आदमी में सेम नहीं आता है, बट results are still there, बहुत सरे ऐसे patient हैं जो 30-40% से blockage इससे कम हो सकती है, never the less, मैं समझता बोला आपने स्कूल उसके बाद दिमाग काम नहीं करता है, मैंने बोला क्यों आपने स्कूल कॉलेज में देखा हैं, कभी भी periods 40 मिनिट से जादा नहीं रखते हैं, उसमें पांच मिनिट आने जाने का वेस्टेज गिन लो, आदे घंटे ही चलेगा दिमाग, मैं बोला पर म अतलाल जी को जिन्होंने आपके लिए ये लेक्चर कराया है, और अजर अगर अपको लेक्चर अच्छा लगा है, तो उनके लिए फिर से एक बार एनिवे, मैं जानता हूँ, मैंने लेक्चर तो खतम किया है, और मैं चाहता हूँ, कि आपके पास अभी भी कोई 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 कोश्चन जरूर होगी, मैं कैम भी करता हूँ, और मेरी बंबई में, जुहू में एक क्लिनिक भी है, जहां पर हर वकर डॉक्टर है, और ये मशीने अब कोई कोई जरूरत पड़े तो आप हमारी किताबे जरूर पढ़ियेगा, और ये चोटी वाली किताब भी पढ़ियेगा, अगर आपके पास कोई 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 किताब जो कोई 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 काया है? So if you have questions, I would want you to ask the questions and I would like to answer the questions. आखेक्ता ईकली ये नियुक्त बात थे telco hayl, yes, जिकरणे डाल मैं आपको बता दू, हैल्कोहल हीड के लिए कभी अच्छी नहीं है, we don't recommend alcohol for the heart patient, क्यों एल्कोहॉल में ग्लिसरोल होती है, और ग्लिसरोल से ट्राइग इनकी ल का रिस्ता होता है, Triglyceride, Glycerol होता है उसमें भी तो एल्कोहल में aldehyde group है और Glycerol में aldehyde group है और यह दोनों एक दुसरे से exchange हो जाती है जब भी कोई alcohol ले तो उसका Triglyceride 40-50 तर बढ़ जाती है तो एल्कोहल कभी हार्ट के लिए अच्छा है ही नहीं पर एलकोहल से एक अच्छा ही होती है हाट में वह है HDL बढ़ जाती है तो हाट के पेशिएंट की आच आते हैं मालो मैं बोले HDL की बात करो वो ट्राइगलेजर्ट की बात ना करो मैं अरे मैं शेर्बात ना करूं एक चीज अच्छा यह कराब है न तो में दोनों के बात करूंगा ना अच्छा एलकोहल में यह की खराबी है और भी खराबी है मैं आपको बिनाता हूँ असद ऑग एक numa क्वराब हो जाताका है अधिक्षिन उता है इस बात मालूगा एडिक्षिन मतलब क्या है जिसको एलकॉहल पीने की आदत पड़ जाए वो मार फिट करके पीएगा हर दीन पियेगा एक आदमी मेरे को बुला सर सब कोई नहीं होता है पिर दीरे अब हर दीन पिने का आदत हो गया है तो कौन गैरंटी दे सकता है आप उसी एडिक्षिन में नहीं जाओ एलकॉल में परिवार को बड़ा तेंशन रहता है वाइप सबसे ज्यादा दुखी होती है जब हजबंड सराप पीता है तो वाइप सबसे ज्यादा दुखी करता है क्योंकि उसका अलकॉल या तो पसंद हो जाएगा तो पीने चालू कर देगा भी बिगड़ेगा अच्छा मेरे को कभी कभी लोग बोलते सर पर मैंने देखा काडियो लोजिस्ट बोलते है थोड़ा बट पिया करो कि मैंने बोला छे काम करना उस काडियो लाजिस्ट को जाके पूछना कि सर यह अच्छी चीज है क्या बोला हूँ अच्छी चीज है तब नहीं को बता रहा है मैं बोला उसको पूछना कि अपने बेटे को और अपनी बीबी को पिलाना चालू किया क्या हर दीन बोलता है नहीं मेरा बेटा पिए का तो निकाल दूगा घर से अ गोस देना समझते हैं गोस देना घुराइब करना समझते है घुराइब होना यह से बहुत काम हो ज нормально तो पेशेंट को बहुत काम हो जाथे है है कि पेशेंट बोलेगा दॉक्तर मेरा बहुत बढ़ी है सारा चीज गैफार कर देता है गार्लिक हाट के लिए अच्छा पर निसेसरी नहीं है जो नहीं खाता है उसको इंखाना होगा ऐसे हज्जारों फूड है जो हाट के लिए अच्छा है तो यूझें टेक अनी अफ इस फूड पर एक आदमी मेरे को बोला सब करने हैं सुर्ब गार्डी कहा फिर मेरा ब्लॉक लगको फिर करना है ढूंकि मैं भॉला नहीं जितने खराब बॉल्य आईटेमट में बंद्रने होंगी जितने अच्छी वाली सब चालू करनी होगी तो ऐसा नहीं कि गार्लिक इस पैनासिया, गार्लिक इस डिफिनिटली गुड, कोलेस्टोल को कम करता है या, यस मैम CT अंजिओग्राफी बंबई में बहुत सारे जगे हैं, मेरे खाल से कम से कम बीस मशीने लग गई हैं, हम जहां करवाते हैं, वो चित्रा करके हैं ये दादर में, फो ये चार्ड शिक थाउसन रुपीस, तो ये CT अंजिओग्राफी कर लिए आपको अगर ड्रेस चाहिए हाँ, हमारी क्लिनीक ड्रेस आपके पास है औरी you call them up they will give you the details okay so what is good cholesterol and what if you have you know in the range of good cholesterol is higher than the normal range so how does it affect the heart and what is see good cholesterol is good cholesterol ko good kyo bola jata hai it goes to the blockage picks up the cholesterol and takes it out so good cholesterol if you can increase it is wonderful we want more than 40 so good cholesterol so is good cholesterol anyways related to fat also i mean it is it is coming from fat plus protein um this is dr anuj here i have done lot of your patients i have done echoes of those patients at chitra scan and let me tell you i am a cardiologist and i really loved your lecture it is an amazing talk that you gave and i pray that we do something together with all the malpractice i am very much aware of what is going on I am very much aware of what is going to happen and I Р is going on and I believe that our human and I have seen and once